Hello friends, welcome back to Knowledge and Education Adda. Friends, आज हम idiom phrase का नेक्स्ट पार्ट देखते हैं, तो let's start. तो आज का पहला idiom हम देखते हैं, cost an arm and a leg. इसका मतलब होता है हाईली प्रीसियस थिंग या बहुत महंगा होना। Cost an arm and leg means एक हाथ और, और एक पैर की कीमत लगाना। अगर किसी पर्सन के एक हाथ और पैर की कीमत अगर लगाना हो तो क्या होगा, बहुत ही कॉस्टली होगा। कोई पर्सन अगर, अगर आप किसी पर्सन से कहेंगे आप अपने एक हाथ और पैर की कीमत लगाइए, यानी एक हाथ और पैर मुझे दे दीजिए, तो क्या वो तैयार होगा? ये बहुत ही उसके लिए महंगा होगा। So cost an arm and a leg means very precious thing. Next is couch potato. Couch potato means एक निष्क्रिय व्यक्ति जो टेलीविज़न देखता रहता है, मीन्स एन आइडियल पर्सन। और एक, एक ऐसा आइडियल पर्सन यानी एक निकम्मा पर्सन जो इसके पास कोई काम धाम नहीं है और दिन भर टीवी देखता है बैठकर। ये idiom जो है 1917 में लिया गया है, ये अमेरिका, आ, से आया है। एक कॉमिक आर्टिस्ट थे, आ, जिन्होंने अपने एक, आ, ए-, एक मतलब उन अपनी एक रचना में उन्होंने एक पर्सन, एक पर्सन के बारे, एक पर्सन के बारे में डिस्क्राइब किया था कि एक ऐसा पर्सन है, मतलब उस, उस कॉमिक सीरीज में एक, एक ऐसा कैरेक्टर रहता है, अ, जिनका नाम उन्होंने काउच पोटैटो रखा था। ठीक, सॉरी, दो आइडल पर्सन होते हैं उनके कॉमिक सीरीज में, दो आइडल पर्सन होते हैं जिनका नाम उन्होंने काउच पोटैटोस रखा था। तो वो क्या करते थे, दिन भर टीवी देखते थे और, और वो कोई काम धाम नहीं करते थे और बैठे रहते थे, खाते पीते थे और टीवी देखते थे, जिससे उनका वेट जो है बहुत ज़्यादा बढ़ गया और वो, आ, he looks like a potato, वो आलू जैसे दिखने लगे। So couch potato means an ideal person, an ideal person. Next is crack of dawn. Crack of dawn means एकदम सुबह सुबह। डॉन मीन्स क्या होता है, प्रातः काल या भोर का समय। तो क्रैक ऑफ डॉन मीन्स, अ, प्रातः काल के समय। क्रैक मीन्स, अ, निकलना या होना, तो प्रातः काल का होना एकदम सुबह सुबह।
नेक्स्ट है crack someone up. Crack someone up means किसी किसी को बुरी तरह से हंसाना। क्रैक समवन अप ये एक अमेरिकन idiom फ्रेज है, ये सिक्सटीन हंड्रेड से में लिया गया है। <clears throat> मतलब उस समय क्या होता था, जो वुमेन होती थी सिक्सटीन हंड्रेड में अमेरिका में, तो अपने चेहरे पे एक थिक लेयर लगाती थी मेकअप का। मेकअप का इतना लेयर इतना थिक होता था कि जब वो हंसती थी तो उनके मेकअप में दरार पड़ जाता था, ठीक, और वो देखने में बहुत ही भद्दा लगता था और उसको देख के लोग हंसने लगते थे। तो ये इसकी, यही इसका origin है इस idiom का। नेक्स्ट है creature comforts. Creature comforts means सुविधा या आराम की चीज़ें। क्रीचर मीन्स जीव, कंफर्ट मीन्स आराम की चीज़ें, तो इसको आप वर्ड से ही पकड़ सकते हैं। क्रीचर कंफर्ट मीन्स सुविधा या आराम की चीज़ें। नेक्स्ट है crocodile tears. Crocodile tears means घड़ियाली आंसू। तो आप जानते ही होंगे, आपने सुना ही होगा idiom, बहुत ही पॉपुलर idiom है हिंदी हिंदी का। तो घड़ियाली आंसू या क्रोकोडाइल टीयर्स में होता है झूठी संवेदना या सहानुभूति दिखाना, है ना। नेक्स्ट है cross one's fingers. Cross one fingers means किसी चीज़ को होने की बेचैनी से प्रतीक्षा करना। मतलब जैसे कि कोई पर्सन है, अगर किसी चीज़ के लिए वेट कर रहा है पेशेंसली, तो क्या करते हैं, अपनी फिंगर्स को क्रॉस करते रहते हैं एक दूसरे से। आपने देखा होगा मूवी वगैरह में, तो क्रॉस वन फिंगर्स में मतलब होता है किसी चीज़ का वेट करना बेचैनी के साथ। क्रॉसवर्ड्स, क्रॉसवर्ड्स मीन्स दुश्मनी मोल लेना। क्रॉसवर्ड्स मीन्स तलवारें लड़ना, मतलब एक तलवार दूसरे तलवार से क्रॉस होना। जैसे मान लीजिए एक तलवार दूसरे तलवार, जब युद्ध की शुरुआत होती है, जब लड़ते क्या करते हैं, एक पक्ष दूसरे पक्ष क्या करता है, तलवार से एक दूसरे को जब अटैक करता है तो पहला वार क्या करता है, एक दूसरे तलवार लड़ाई जाती है। तो एक तलवार दूसरे तलवार से क्रॉस होना मतलब लड़ाई की शुरुआत होना या दुश्मनी मोल लेना। नेक्स्ट है crunch time. Crunch time means होता है निर्णायक क्षण। क्रंच का मतलब होता है संकट, टाइम मतलब क्षण, मतलब संकट का क्षण। ऐसा क्षण मतलब ऐसा मूवमेंट जो कि बहुत ही संकट भरा हो और आपके लिए डिसीजन डिसीजन लेना बहुत ही मुश्किल हो जाए कि इस कठिनाई के समय में हम क्या डिसीजन लें, तो दैट इज़ क्रंच टाइम, निर्णायक क्षण। Cry for the moon.
Next is cry for the moon. Cry for the moon means पूरी होने में असंभव कर, मांग करना। मतलब अगर कोई बच्चा है, अगर कह दे कि मुझे चाँद चाहिए, तो क्या पॉसिबल है? चाँद क्या उसके पेरेंट्स को चाँद दिला सकते हैं? तो जिस तरह से मून को प्राप्त करना, चाँद को प्राप्त करना बहुत ही कठिन, असंभव चीज़ है, बहुत क्या एकदम से असंभव चीज़ है। उसी तरह से ऐसा डिमांड कर लेना जिस डिमांड को पूरा न किया जा सके, तो that is cry for the moon. Next है cry in the wilderness. Wilderness cry in the wilderness means होता है कोई ऐसी अभिव्यक्ति जिस पर ध्यान देने वाला कोई ना हो। तो ये ओडियम जो, idioms जो है ये गॉस्पेल्स लिया गया था। गॉस्पेल्स मीन्स क्या होता है कि इस जीसस क्राइस्ट की जो टीचिंग थी, उन्होंने जो उपदेश दिया था उनकी बुक है। तो उनके बुक में, उनके गॉस्पेल में जीसस क्राइस्ट के उपदेशों का एक संकलन किया गया है, तो उसी बुक से लिया गया था। ठीक है, तो इसका origin नहीं है। तो cry in the wilderness, wilderness में होता है कोई ऐसी अभिव्यक्ति जिस पर ध्यान देने वाला कोई ना हो। मतलब आप कोई आप बात अपनी रख रहे हैं और उस बात पर कोई ध्यान ना दे, मतलब आपकी बातों को ज़्यादा इम्पोर्टेंस ना दे, तो क्राई इन द वाइल्डरनेस होगा। नेक्स्ट है क्राई वंस आई आउट, मतलब बुरी तरह से रोना। क्राई वंस आई आउट मतलब अपनी आँखों को बाहर निकाल के रोना। तो इसको आप वर्ड से ही पकड़ सकते हैं, बहुत ईजी है। Cry one's eyes out means बुरी तरह रोना। नेक्स्ट है cry over spilt milk. Cry means रोना, ओवर मीन्स के ऊपर, स्पिल्ड मीन्स बिखरा हुआ, मिल्क मीन्स दूध। तो इसको आप वर्ड से ही पकड़ सकते हैं, मतलब जब दूध बिखर जाए या दूध गिर जाए तो उस पर रोना। तो अगर दूध गिर गया और आप अफसोस कर रहे हैं हाँ दूध गिर गया है, तो क्या उससे कोई फ़ायदा होने वाला कि दूध तो गिर चुका है, तो उसके ऊपर रोने से कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो मतलब बीते हुए काम के बारे में व्यर्थ का अफसोस करना, मतलब कोई नुकसान अगर हो गया है उस पर बिना व्यर्थ मतलब बिना मतलब का उस पर अफसोस करना कि ये नुकसान हो गया है, मतलब जो हो गया तो हो गया है, उसे छोड़ देना चाहिए। नेक्स्ट है क्राई वोल्फ। क्राई वोल्फ में झूठा हवा खड़ा करना। मीन्स आपने एक कहानी सुनी होगी बचपन में कि भेड़िया आया भेड़िया आया वाला कहानी जो है कि एक गरेड़िया रहता है तो ऐसे चिल्लाता है कि भेड़िया आ गया मेरे भेड़ों को खा लिया, तो गाँव वाले लाठी लेकर दौड़ते हैं, देखते थे देखते हैं कि वहाँ पे कोई नहीं रहता भेड़िया।
तो वो गाँव के लोगों को परेशान करने के लिए झूठा हवा खड़ा करता है। तो आई होप आप सभी ने ये स्टोरी सुनी होगी। तो क्राई वॉल्फ मीन्स होता है झूठा हवा खड़ा, <clears throat> झूठा हवा खड़ा करना। नेक्स्ट है cuckoo in the nest. Cuckoo means कोयल। कोयल का बच्चा जब अगर नेस्ट में, मतलब कौवे के नेस्ट में अगर आ जाए तो क्या होगा, वो भीड़ से अलग दिखेगा, क्योंकि आप जानते होंगे कि जो कोयल होता है, कोयल होती है वो अपना नेस्ट नहीं बनाती है, तो अपने बच-, अंडा जो है, अपने अंडे को कौवे के घोंसले में देती है। तो जो कौवे के बच्चे के साथ साथ जब कोयल का बच्चा भी निकलता है अंडे से बाहर, तो कैसे दिखेगा, वो थोड़ा अलग दिखेगा भीड़ से, है ना। तो कौवों के बच्चों के बीच में कोयल का बच्चा अगर निकले अंडे से तो वो भीड़ से अलग दिखेगा। तो cuckoo in the nest means होता है भीड़ से अलग दिखना। नेक्स्ट है guzzle one's brains, sorry guzzle one's brains. Guzzle one's brains means होता है सोचने समझने की पूरी कोशिश करना, ठीक है। तो गजल मीन्स क्या होता है, ए शॉर्ट थिक स्टिक, मतलब बेंत। गजल क्या होता है, एक बेंत होता है, छोटा, मतलब एक छोटा सा बहुत ही मोटा डंडा होना है, ठीक। तो अपने ब्रेन को उस डंडे से यानी बेंत से मारना, तो ब्रेन को बेंत से मारना मतलब क्या होना, मतलब अपना, अपने ब्रेन पे बहुत ही जोर देना। तो ब्रेन पे जोर देना मतलब सोचने समझने की पूरी कोशिश करना। Next is curry favour. Curry favour means चापलूसी करके अपना काम निकालना, means to grease someone's palm. ये आपने एक इडियम सुना होगा कि किसी के हाथों में ग्रीस लगाना, उसी के जैसा है, मतलब चापलूसी करना या मक्खन लगाना, करी फेवर। ये इडियम जो है अल्टरनेशन है एक फोक एटोमोलॉजी का, अ, मतलब इसका ओरिजिनल जो है इडियम क्या था, curry favour, F A B O R था, मतलब F A B O U R का जगह F A B O R था ओरिजिनली, बाद में F A B O U R हो गया है। तो ये एटमोलॉजी ऑफ करी फेबल से लिया गया है, आ, जिसका मतलब होता है फ्लैटरी टू गेन, मतलब यूज इन, मतलब, आ, to do flattery to gain personal advantage. Flattery मतलब होता है चापलूसी करना, मतलब अपने पर्सनल एडवांटेज के लिए किसी की चापलूसी करना, इसका मतलब होता है करी फेवर।
यहाँ फेवर क्या है, एक फेवर जो है हॉर्स लिया गया है, चाइनीज से, अम, चाइनीज फ्रेंच, अ, मतलब फ्रेंच, अ, मिडिल फ्रेंच का एक फ्रेज है जिसमें फेवर का मतलब होता है ए हॉर्स। तो करी फेवर में होता है फॉल्सहुड, मतलब घोड़े, घोड़े की झूठी, अ, झूठा खुड़, फॉल्सहुड, फॉल्सहुड ऑफ हॉर्स। तो करी फेवर मीन्स होता है चापलूसी करके अपना काम निकालना। नेक्स्ट है curtain lecture. Curtain lecture means होता है पत्नी की डांट। कर्टेन मीन्स होता है पर्दा। ये ईडी फ्रेज जो है ये थिएटर से लिया गया है। तो कर्टेन लेक्चर, थिएटर में जब पर्दा गिरता है ना तो वही कर्टेन। तो कर्टेन लेक्चर, कर्टेन लेक्चर मीन्स होता है पत्नी की डांट। नेक्स्ट है cushy job. Cushy job means होता है आरामदायक एवं लाभकारी पेशा। कुशी क्या होता है, जो बिलियर्ड गेम का जो टेबल होता है उस पर कुशन लगा होता है, जो कुशन लगा होता है बिलियर्ड गेम के टेबल पे उसको कुशी बोलते हैं। मतलब ऐसी जॉब, आ, जिस, आ, जिसमें आप कुशन के ऊपर बैठ के काम करते हो, मतलब आरामदायक जॉब। कुशन क्या होता है, कुशन से हम कुशन के ऊपर अगर आप बैठेंगे तो क्या बहुत आपको आराम मिलेगा, मतलब कुशन के ऊपर बैठ कर जॉब करना, मतलब बहुत ही आरामदायक और लाभकारी पेशा होना। नेक्स्ट है cut a rug. Cut a rug means होता है नृत्य करना, ठीक। और कट ए रग ये, ये कैसे आया, ये this idiom comes from 1920 and in the 1930s। इसमें क्या होता था 1920 1930 में कि जो कपल होते थे वो डांस करते थे, जिटर वर्क डांस करते थे, ठीक। तो जिटर वर्क क्या होता है, जिटर वर्क एक डांस फॉर्म था, ये बहुत ही, अ, फेमस डांस था उस समय का जो कपल लोग करते थे। और इसमें क्या, डांस करते करते क्या करते थे वो, ये डांस जो है एक, एक कारके, एक कारपेट के ऊपर किया जाता था, ठीक है। तो जिटर वर्क डांस जो है, जिटर वर्क डांस कारपेट के ऊपर किया जाता था। तो जब कारपेट पर डांस करते थे कपल लोग, तो करते करते वो कारपेट जो है डैमेज हो जाता था, उस पर कट लग जाते थे, ठीक है, उस पर गहरा घाव हो जाता था। तो कट रग में होता है नृत्य करना, मतलब डांस करते करते रग या उस कारपेट को जिस पर डांस करते, कर, करते थे उसको कट कर देना या उसको डैमेज कर देना। तो कट रग में होता है नृत्य करना या डांस करना।
नेक्स्ट है cut a sorry figure. Cut a sorry figure means बहुत बुरी तरीके से परफॉर्म करना, मतलब आ, कोई इम्प्रेशन ना छोड़ना। मान लीजिए कोई टास्क आपको दिया गया या कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको दी गई है और आप जो है उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को ठीक से निभा ना पाए, मतलब अपना आपका परफॉर्मेंस बहुत ही बुरा हो, तो that is cut a sorry figure. इसका कोई origin नहीं है, लेकिन आप इसको समझ सकते हैं कि कोई फिगर है, ठीक, उस फिगर से आपने सॉरी का फिगर कट कर लिया, मतलब आप आपका परफॉर्मेंस इतना ख़राब है कि आपने लास्ट में आपको सॉरी बोलना पड़ा, तो इसको आप ऐसे समझ सकते हैं। तो cut a sorry figure, cut a sorry figure means sorry बोलना। तो सॉरी क्यों बोल रहे हैं आप? क्योंकि आपने आपका परफॉर्मेंस बहुत ही बेकार था। तो cut cut a sorry figure means होता है बहुत बुरी तरह से परफॉर्म करना है। ओके फ्रेंड्स, आज का idiom यहीं तक रखते हैं। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। तो अगर आपने इसका प्रीवियस पार्ट नहीं देखा है तो हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर इसके प्रीवियस पार्ट्स को देख सकते हैं और इसका नेक्स्ट पार्ट आपको बहुत जल्दी मिल जाएगा। और आपके जो भी फ्रेंड्स हैं जो भी SSC की तैयारी कर रहे हो या कोई भी एग्ज़ाम जिसमें इंग्लिश के सेक्शन में idioms phrases आते हों तो उसको आप शेयर करिएगा जिससे उनकी भी हेल्प हो सके। Okay, thank you.